मैं लखन सालवी और आप देख रहे हैं डेली राजस्थान मेरे पीछे आप देख रहे हैं ये राज होटल का परीशर है और यहाँ पर गोगुंदा विदान सबाक्षेतर 149 राजस्थान के उद्यपूर जिले की विदान सबाक्षेतर है जहां के ये तमाम कॉंग्रेस के लोग है यहां के तमाम फ्रंटल ओर्गिनाज़ेशन जो है कॉंग्रेस के उनके तमाम पदादीकरी यहां पर है कॉंग्रेस के मास अची उलाल सिंग जाला यहां है और यहां आये हुए है प्रभारी कॉंग्रेस के चुनाओ के प्रभारी है अविनास जा वो यहां इन सब लोगों से कह रहे हैं कि पार्टी जिसे भी टिकेट देगी उसका साथ देना है जैसे ही उन्होंने ये बात कही तमाम कार्यकरता खड़े हो गए मीटिंग से आथ कर दिया और कहा कि हमारे इस्तिफे ले लो हम किसी और प्रतियासी को नहीं चाहते हम केवल डॉक्टर मांगिलाल गराशे कुछ आते हैं हम बात करेंगे इन लोगों से कि आखिर ये किसी चाहते हैं क्यों चाहते हैं और इनका विरोध क्या है नमस्कार क्या नाम है आपका हुई है प्रवारी जी यो आये हैं उन्होंने क्या कहा को अभी कोई टिकट का फाइनल नहीं है आला कमांच जिनको टिकट देगी उन पोई मगर हमारे यहां जितने भी लोग आये हुए उनकी यह की मांग है हमारे को डॉक्टर मंगलाल ग्रैशा कोई टिकट मिले और उनको वीजे बनाना है आप कहां से हैं मैं अपने साहिरा बेल्ट के डोल गाउं से हूँ तो यह डोल गाउं से हैं और यहां बताया जा रहा है कि अ यहां बैठे हैं कमोल वाले यहां पर बैठे हैं सर्दार सिंग्जी सर्दार सिंग्जी से बात करेंगे जो है कमोल से और वो यहां आईए अमरा जी भी ख़ात खड़ा कर रहे हैं हम सब से बात करेंगे आखिर साफे वाले सर्दार सिंग्जी को क्या चाहिए हमको तो गुस प्रभू जत्रो विकास अनरिष्ट देनु वह रड़ानी में हर जगा में हर जगा में अनवर मौरीदिया भावना है सबी काईरेकरानी फिल्ड में सबी जनतारी भी कि आपने मौंगिलाजी ने टिकेट मननु सावे और जाला सावरी संदे में नेतरता में आद पूरु मेवा अगर यह वह गात और पूंगरेस ने वाली है आपको लग रहा है कि महांगिलाज जी को टिकेट नहीं मिलेगा विश्वास है कि महांगिलाज जी को मिलेगा थोड़ी देर ही हो रही है तो हमारे काईरेकर अम तयार हिमन लगे ऐसा करें यह क्या बाते हुए आज मीटिंग म आपको ख़ड़े हुए झालती करें अब किसको मांगिलाज जी खड़े होंगे क्या तो आप खड़े करेंगे आपके तो समाज के बलू राम बील वह बीटिकट मांगे डिन हो दिया है अम्राराम बील मांगिलाल के साला से हमारी शिवा कर रहे हैं तो पार्टी इस वार आपकी बात नहीं मान रही दिखे अभी तक नहीं दिया 26,000 वालों को तो दिया है नसीम अक्तर को मिला है पुसकर यांगी को मिला है कहीं लोगों को टिकेट मिला है जो बड़े चुनाव से जीप्ट किया लग रहा है आप तो जिताएंगे ना निन देंगे तो हम तो वैसे हैं अरे साथ जनता के पास है टिकट में वोट आप तो यहां मंदल अध्यक्स थे अभी कोन बोल रहे तो संभू सिंग जी भी है अब तो निवदले लड़ेंगे अपने पत्से इस्टिफा देंगे पूरे पदाधिकारी सब जन प्रतिनिती सारे देंगे क्योंकि इत्ता अत्याचारतों सेंग ना जो आदमी वास्त में जनता के बीच में काम कर रहे हैं उसको सब चाते हैं तो कैसे नए वेक्ति को किसी को तोड़ी दे सकते हो ऑम जी मंदल अध्यक से नांदेश्मा के हाना इस्तिफा दे रहे हैं मिलकुल कर मांगी लाली को टिकेट नहीं मिलता है तो मैं मेरे पदसे इस्तिफा दूँगार मांगी लाली को निद्दिली छुना लड़ेंगो और गोकुंदा से जिता के तो यह आप देख सकते हैं इस तरह का लोगों में जोस है और लोग जो है आगे बढ़ के ऐसा सायद कॉंग्रेस में अभी तक प्रदेश में कहीं नहीं हुआ है जैसा यहाँ पर देखने को मिल रहा है यह तमाम मंदल अध्यक्स है सरपंच है इसने आप देख पा रहे है निकाराम चित्रवास के सरपंच है रावलिया खूर्द से लेके नाल मोखी नांदेश मा पूरे विदान सबक शेतर के लोग यहाँ है जो एक तरीके से मांग कर र दो ब्लोक है गोगंदा ए और गोगंदा अध्यक्स कोंग्रेस के अमने साथ की के नमसी नमसी最फ तो क्या कुछ चल रहां टिकट, जिन्हें आप चाह रहे हैं ? किन्हें आप चाह रहे हैं पॹले तो ये बताएं कोगंधा की सारी जनता जो है जो हुट 286 हमारे बहुत हैं और सारे लोग, सारी पप्प्निक के नाम पर आंज ही है कि मांगीलast चुना उल्रे क्योंकि जिशिए क्या तरह ने लोगों के लिए सुक दुख में राजनी वापिस में हर काम चोटा बड़ा सारा काम करवाया हूं और आज हर पब्लिक और हर बचे-बचे के नाम में मांगिलाल जग्राशा चुनाव लगा है यह सब की हिचा है हम सब चाहते हैं और मांगिलाल जी जितने वाले जैसा कि आएगा या नहीं आएगा नहीं आएगा तो आप लोगों की क्या रननीती है हमारी ब्लोग कॉंग्रेस कमिटी ने अब तक कॉंग्रेस पार्टी के सर्व परवेक्षक के रूप में मधू सुधन मिस्त्री जी प्रदेश के सभपरवारी विरेंदर चीजी राटोड साहब और सभी परवेक्षक के साथ में हमने सभी ने मीटिंग किया और सब ने एक मत से एक प्रस्ताव से यही प्रस्ताव था कि डॉक्टर मांगिलाल जी गराश्या यहां से चुनाव लड़े और जीते हैं लेकिन हम लिस्ट का इंदिजार कर रहे हैं पहली लिस्ट में भी नही है कारण क्या हम यही पूछना चाहते हैं और इसके बावजूद भी अगर तीसरी और हैंड तक इंजार करेंगे फिर हमारे सारे पदादिकारी सारे ब्लोग के मंडल अध्यक्स और समसब ने ते कर लिया सब सभी पदादिकारियों ने कि हम रिजाइन दे करके डॉक्टर मा मांगिलाज जी के टिकेट के लिए बादा बने उन सब को यह बताना चाहते हैं मैसेज देना चाहते हैं कि आप लोग कि क्यों कर रहे हैं ऐसी गलती जन्द भावनों का आदर क्यों नहीं करना चाहते हूं हम यह निविदन करना चाहते हैं तो इस्तिफा देखे मागिलाज जी को निर्दिल ये चुनाव लड़ाएंगे अगर टिकेट नहीं मिला तो सारे पड़ादिकारी गोगंदा मंडल के सभी बुल्दोनों ब्लोकों के और सभी मंडल के और बूत के जो हमारे दक्ष बने हुए सब लोगों ने ते कर लिया है कि हाम के लोग goingnes के जुड़े हुए उनकी भावना-स के बारे में राम सिंग जी ने बताया है शहर के पास ने जुड़े हुए तो हमारे आम जंता की और हम सब की यही मांग है कि डोक्टर मांगिलाल जी गरशो को टिकेट मिले और मुझे बूरा विश्वास एक संगटरन इस बात को अवश्य सुनेगा और मांगिलाल जी गरशो को टिकेट भी मिलेगा और हम सब महनत करके उनको जीता के लाएंगे अगर लिष्ट में नाम नहीं आया तो वो कोई बात नहीं है नाम आएगा मुझे विश्वास है मांगे लाजी कोई टिकेट मिलेगा हमारे साथ है मंदल अज्यक्स मंदल अज्यक्स वो व्यक्ति है जिनके एक-एक मंदल अज्यक्स के इलाके में कॉंग्रेस टिकी हुई है तो इन पिल्लर से बात करते हैं कि ये क्या कुछ चाहते हैं देखते हैं एक दो दिन और इंतजार कर लें अगर आता है तो ठीक है आज परिवक्षी जी आया है उनको हमारी बात सब दे दिये मांगिलाल जी के लिए बोल दिया है अगर देते हैं तो जो पॉब्लिक फ्यस्ला करेगी वह मांगिलाल जी मानें के मंडला जीक्स हमने इस तवा लिखके भी दिया अगर मांगिलाल जी को टिकेट नहीं मिलता है तो आमने इस तेपे की तियारी कर दिया है मैंने डोटरा सबस्तार साब से भाई फ्यस बात कि अभी 15 मिंट पहले सि करो वरना सारे मंडल जेक्स और भलोक जेक्स इस तिपिक त्यारी कर लिए है अगर टिकेट नहीं मिलता है तो हम फिर निजदली चुनाव लड़ेंगे यह हमने निनने लिया है हम सब कॉंग्रेस पार्टी ने जो बदेदरी करी है हमारे इस्तिपे सोब दिये हैं बड़सो कांग्रेस नहीं सोड़ेंगे मैं मंडल जद्यक्स निकाराम गराशिया देवला खंडे से आता हूँ और मंडल जद्यक्स और 21 पंचात है हमारे और हम मोधी लहर में भी जीत दिलाई है और हर सुना में हम कांग्रेस को जीत दिलाते है अब की बार यह दी मांगिलाल गराश का सुनाव लड़ेंगे इस तरह से इस पेटर्ण पर हम सुनाव लड़के उसे तीस बीच से पंद्रह हजार के सुनाव लीट दिला के देवला से बेजने के में जीमेदार है यह गोगुद्णा विदान सभाग छेत्र के दक्षिंड चेत्र से बिलोंग करते हैं जो वाकल हीड सिंग जी सर्वांगल मंड़ा दद्युक्त हीर सिंग मादरे चार जी क्या है इरादा हमारा इरादा प्रकका साब जाला साब के नितर में मांगिलाल जी गरैशा साब को जीता है उनको निजली इनको तुनाव लड़ेंगे तो हम कंदे से कंदे मिलाकर वाकल में 19,000 वो कोंग्रेस ट посмотреть देती और जितने वोट मगीवलाज जी वोंती को मिलते हैं इतन employees त्वाल लेंगेगा दोड़बाग बढ़ेगी विल्कुल दोड़ेंगे और मंगीलाल जी को टिंड मिलता है तो भी मंगीलाल जी से बोल दिया उपना मुरत निकाले ऑर भारम बरे पूरी सुनाव की त्यारी में और हमारे सुभी मिर्डल दक्स मिलके पूरी बार मंगीलाली को पुरा निर्दले भी इतना पड़ जो देंगे यह हम तेले सबागी सब्सक्राइब कहलेघी वर्क वेड़ा सिर्म helped कर रहा है कि अगर मांगी लाल गराशियों है ψकिसी आंदरject को मिलता है, तो डोक्टर मांगी लाल गराशिया को निद्धवी चुना हैं को पांसफ! व में बड़े जादे से जादे पांसफ! house! हमारे साथ है बाराथ सिंग जी बरवाडा और ये है साइरा के उप्रधान ये भी आज की इस मीटिंग में सामिल रहे थे और पुर्जोड तरीके से कहा था कि अगर कॉंग्रेस टिकेट नहीं देती है तो ये इस्तिफा भी दे देंगे इस्तिफा देंगे जिताव केंडिडेर एक कुछ बड़े नेता है लीडर है जिनके खुद की विदान सभा समल नीरी है और वो यहां के पंचायती कर रहे है बहुत दर्द होता है हमने आपका कौन सा क्या भी गड़ा है डॉक्टर मांगिलाल जी गराशा लगातार पांस साल से बारा बारा एक ए माने चीए ऐसे करदा वरने तक आप टिकेट और फर्स लिस्ट में जो नाम आना चीए जो थर्ड लिस्ट तक नाम नहीं आए अगर आप नीरदली चुनाओ लड़ाएंगे बात सिंग जी तो यह कितना चुनोज चित्ति पुर्ण होना कितना चलेंजिंग होगा अगर कॉं लड़ना पड़ा तन मन और धन से डॉक्टर मांगिलाल जी गराशे को जीता के और इत्यास रस देंगे कर निरदली भी लोग जीतते हैं क्यों उटकी सानुब होती है लोगों में दिल से काम करते हैं और हर समय सेवा में खड़े रहते हैं यह तो सब जानते हैं और गब्रा दूसरे विपक से वो भी हमारे साथ जूड़े यह तो फाइनल डॉक्टर मांगिलाल जी के टिकेट देते हैं यह नहीं देते हैं लड़ाएंगे और जीताएंगे आप बहुत आती है जो साहिरा में अच्छी तरीके से काम को संबालते हैं आप प्रधान और प्रधान सवार प्राम जी भी हमारे साथ खड़े हैं कोई तकलिब नहीं है और छोटी मोटी कोई बाते होती है तो बेट के वीचार विमस करके तनमंदन से दोड़ेंगे और साहिरा प्लस करके बेजेंगे